dosathitv चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज बात करते हैं महिलाओं के नाक पर तिल का मतलब क्या होता है। इससे पहले मैं कहना चाहूँगा, यदि आपने हमारी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दबा दीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। पहले थोड़ी तिल के बारे में चर्चा कर लेते हैं। देखिए बंधुओं, मानव शरीर पर तिल होने वाले काफ़ी खूबसूरत होते हैं, लेकिन तिल सिर्फ सुंदरता का कारण ही नहीं होते, ये हमारे भविष्य में घटित होने वाली घटनाओं का भी संकेत देते हैं। और आजकल तो प्राय देखा गया है कि महिलाएं कॉस्मेटिक सर्जरी के माध्यम से भी अपने शरीर पर तिल लगवाने लगी हैं। किसी गोरी महिला के चेहरे पर यदि काला तिल हो तो उसकी सुंदरता में चार चांद लगा देता है। शरीर के अलग-अलग अंगों पर तिल की स्थिति, उनके रंग और आकृति आदि के हिसाब से अपने भविष्य का अनुमान भी लगाया जा सकता है। ज्योतिषियों के अनुसार पुरुष के शरीर पर दाहिनी ओर का तिल होना शुभ माना जाता है, जबकि महिलाओं के बाईं ओर का तिल होना शुभ और लाभकारी माना जाता है। अब बात करते हैं शरीर पर कितने तिल होना शुभ माना जाता है। तिल को लेकर बहुत सारी बातें करते रहते हैं लोग। वहीं कहा जाता है कि गोरे चेहरे पर काला तिल होने से लोगों की बुरी नज़र नहीं लगती है, लेकिन किसी भी व्यक्ति के शरीर पर बारह से ज़्यादा तिल होना अच्छा नहीं माना जाता है। वहीं बारह से कम तिल का होना शुभ फलदायी माना जाता है। मित्रों, अब बात करते हैं माथे पर तिल का मतलब। माथे के बीच वाले भाग में तिल निर्मल प्यार की निशानी माना जाता है। माथे के दाहिने भाग पर तिल किसी विषय में निपुणता पर बाईं भाग का तिल फिजूल खर्ची का प्रतीक माना जाता है। माथे के तिल के संबंध में एक मत यह भी है कि दाईं ओर का तिल धन वृद्धि कारक होता है और बाईं तरफ का तिल घोर निराशापूर्ण जीवन जीने का सूचक माना जाता है। अब बात करते हैं भौं के ऊपर का तिल। तो बंधुओं, आगे इस बारे में बात करेंगे और किसी वीडियो में। अब बात करते हैं कि नाक के ऊपर के तिल का मतलब क्या होता है, महिलाओं के नाक के ऊपर तिल का मतलब। तो महिलाओं के नाक के ऊपर बाईं तरफ का तिल शुभ माना जाता है, जबकि दाईं तरफ का तिल अशुभ माना जाता है। ये थी जानकारी आज महिलाओं के नाक के ऊपर तिल का मतलब के बारे में। ऐसे ही शानदार वीडियोज़ के लिए आप ज़रूर कमेंट्स कीजिए, आपको किस तरह की वीडियोज़ की आवश्यकता है उसी के ऊपर वीडियो बना दिया जाएगा। लाइक, कमेंट्स और शेयर ज़रूर कीजिए। नमस्कार।